नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे आज के इस वीडियो सेशन में। आज हम DDR PRIME का ये लास्ट वीडियो जो है, इसमें हम बहुत सारे अलग-अलग डिसीज़ेस के बारे में देखेंगे कि DDR PRIME हमें कौन-कौन सी बीमारियों में लाभ दे सकता है। मेजरली हम ईएनटी के बारे में समझेंगे, आँख, नाक, थ्रोट, कान इस संबंधित या बालों से संबंधित, सर से संबंधित किन-किन बीमारियों में ये लाभप्रद हो सकता है, हार्ट की कौन सी समस्या में ये लाभप्रद हो सकता है। तो आइए चलते हैं आज के हमारे वीडियो सेशन में। आँख से संबंधित समस्या जैसे पुअर विजन या फिर बिकॉज ऑफ इन्फेक्शन, जैसे आज के डेट में एक्यूट इन्फेक्शियस पैरालिसिस है तो उसके वजह से भी ब्लर्ड विजन होते हैं, तो हमें दिखने में ब्लर है और या तो विजन कमज़ोर होते जा रहा है, तो इसमें DDR PRIME का आप इस्तेमाल करके लाभ ले सकते हैं। और भी आंखों से संबंधित समस्या जैसे ग्लूकोमा में भी ये लाभप्रद हो सकता है। आंखों से संबंधित समस्या जैसे रेटिनाइटिस पिगमेंटोसा के जो आंखों में जो रेटिना है, रेटिना के अंदर आया हुआ एक प्रॉब्लम जिसमें हमारे सेल ब्रेकडाउन होने लगते हैं रेटिना के, तो इसके वजह से हमें विजन लॉस होने लगता है, तो ऐसी समस्या में भी DDR PRIME का लाभ लिया जा सकता है। थ्रोट से संबंधित समस्या के बारे में ऑलरेडी हमने बहुत सारी समस्याओं पे ध्यान दिया था, जैसे थ्रोट कैंसर या फिर टंग कैंसर, माउथ कैंसर, तो इसके अलावा गॉइटर में भी ये लाभप्रद हो सकता है। हाइपरथायरॉयडिज्म में भी ये लाभप्रद होता है। और स्किन से संबंधित समस्या जैसे विटिलिगो, जिसमें हमारे स्किन में वाइट पैचेस आने लगते हैं, तो ये वाइट पैचेस के लिए भी ये बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। इसके अलावा हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा है, हमारे बाल टूटने लगते हैं, फ्रेजाइल हैं या फिर झड़ने लगते हैं, तो इसमें यह लाभप्रद हो सकता है। और बाल्डनेस है या फिर गंजापन शुरू हो रहा है तो इसमें यह लाभप्रद हो सकता है। तो वेट से संबंधित समस्या के लिए ये बहुत अच्छा है, WEIGHT LOSS के लिए, क्योंकि ये अगर आपका SLOW METABOLISM है तो मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। SLOW METABOLISM के वजह से अगर आप कम भी खाते हैं फिर भी वेट गेन करते जाते हैं और बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है ऐसे में WEIGHT LOSS करना। पाचन संबंधित समस्या जैसे DIVETICULITIS, जिसमें हमारी बड़ी आंत में छोटे-छोटे डाइवर्टिकुला बन जाते हैं, पाउच बन जाते हैं और इनमें सूजन आता है, ये एक इन्फेक्शन होता है, तो इसमें भी DDR PRIME बहुत ही लाभप्रद होता है। ये टॉरेट सिंड्रोम में भी लाभप्रद होता है, जिसमें हमारे शरीर में एक अनेक प्रकार की ऐसी गतिविधि होती है जिसे हम चाहते हैं पर रोक नहीं सकते। जैसे बुढ़ापे में कुछ बुज़ुर्गों को एक अलग प्रकार से TICS होते हैं, हेड का एक मूवमेंट होता है, असामान्य रूप से वो अपना आ, सर हिलाते रहते हैं या फिर हम श्रग करते रहते हैं, शोल्डर हिलाते रहते हैं, तो ये एक टाइप का डिसऑर्डर है, इसके लिए भी DDR PRIME लाभप्रद होता है। अगर प्रोस्टेट में इन्फ्लामेशन हो, सूजन हो, जिसके वजह से दर्द उठता हो वहाँ पे और बार बार यूरिनेशन करना होता है और फिर भी यूरिन क्लियर नहीं होता, और इस समस्या से भी लाभ लेने के लिए प्रोस्टाइटिस में भी DDR PRIME लाभप्रद होता है।
मसल्स में डिजनरेशन शुरू हो जाता है और वीकनेस आना शुरू हो जाता है। इससे संबंधित ढेर सारी समस्या होती है, जैसे मायोटोनिक मसल डिस्ट्रॉफी हो सकता है या मसल डिस्ट्रॉफी जिसे कहते हैं, और डिजनरेशन हो सकता है, मस्कुलर डिजनरेशन हो सकते हैं। इसके साथ में ही अगर पॉलीमायोसिस्टिस हो सकता है, तो ऐसे मसल से संबंधित बहुत सारी समस्याओं में DDR PRIME लाभप्रद हो सकता है। हार्ट से संबंधित समस्या में भी ये लाभप्रद होता है, जैसे माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स। इसके अंदर हमारे लेफ्ट चैम्बर में, हार्ट के लेफ्ट चैम्बर में प्रोलैप्स होता है वाल्व में, और इसके वजह से आने वाली ये तकलीफ है, इसमें ये लाभप्रद हो सकता है। और भी समस्या जैसे एन्यूरिज्म, जिसमें लोकलाइज स्वेलिंग होती है आर्टरी के अंदर, तो इसमें भी ये लाभप्रद होता है।
चलिए दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपके लिए जानकारी लाभप्रद होगा। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई होगी तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आपको और कोई जानकारी की ज़रूरत है ESSENTIAL OIL संबंधित तो आप ज़रूर हमारे कमेंट में डाल सकते हैं, आपका जवाब देने का हम प्रयास करेंगे। धन्यवाद।